नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ अगर आपके पास कोई सा भी smart watch है तो उसको आप कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना आपका जो फ़ोन है उसमें बार कोड स्कैनर होना चाहिए या फिर QR code scanner, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके फ़ोन में टच करेंगे और ऐसे स्लाइड करेंगे ना, तो इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। मोर पे आप ऐसे टच करके रखेंगे, स्लाइड करेंगे और यहाँ पे QR code आ जाएगा, इसको आप स्कैन कर लेंगे। ये आ गया है और ओपन कर लेंगे। और अगर एप्पल फ़ोन से कर रहे हैं तो ऐप स्टोर पे जाएंगे और अगर एंड्रॉयड से कर रहे हैं तो गूगल प्ले पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिवाइस डिसकनेक्टेड आपको शो करेगा। तो यहाँ पे इसको हम अलाउ कर देंगे। और आपका जो bluetooth है अगर ऑफ है तो पहले इसे ऑन कर लेंगे और एक चीज़ श्योर कर लेंगे कि आपके bluetooth से कोई भी डिवाइस कनेक्टेड नहीं होना चाहिए, ठीक है। और bluetooth ऑन करने के बाद एक बार हम एप्लीकेशन पे जाएंगे और यहाँ पे माइन पे जाके ना इसको लॉगिन कर लेंगे। आप चाहो तो अपना गूगल अकाउंट यूज़ कर सकते हैं जो भी लॉगिन है आपके फ़ोन में। और अगर आपको नया करना है अकाउंट तो यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक करके नया अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे ना कभी कभी आपको टाइम आउट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और 2-3 बार करेंगे ना तो हो सकता है ये कनेक्ट हो जाए। तो मैं इसको बाद में करूँगी, बैक कर लूँगी। और यहाँ पे सेट पे जाएंगे। सेट पे ना अगर आपका इस टाइप से ऑप्शन दिख रहा है तो आप ऐसे नीचे स्लाइड कर लेंगे, बाइंड डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे, इसको अलाउ कर देंगे। डिवाइस अगर आपका शो नहीं कर रहा है तो आप इसको पहले एक बार ऑन कर लेंगे, ऐसे टच करके 716 नंबर आपका शो कर जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कंप्लीट हो चुका है, कनेक्टेड हो चुका है। सेट पे जाएंगे तो देख सकते हैं आपके वॉच के बगल में 716 इस टाइप से दिखेगा। आप इसको रीनेम भी कर सकते हैं। तो अगर आपने अपने bluetooth से कनेक्ट कर लिया तो वहाँ पे रीनेम का ऑप्शन आता है, तो इसका नेम आप चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको डायल setting मिल जाता है, तो यहाँ पे जो डायलर इंटरफेस है ना इसको आप चेंज कर सकते हैं अगर आपका एप्लीकेशन प्रॉपर काम कर जाए तो। अगर काम नहीं कर रहा है तो हो सकता है 2-3 बार क्लिक करेंगे तो हो जाएगा। अभी भी ये इस टाइप का एरर आ रहा है। अगर आपका ओपन हो जाता है तो आप डायलर चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैसेज पुश आ जाता है, तो यहाँ पे आप कॉल नोटिफिकेशन के लिए इसको अलाउ कर सकते हैं यहाँ पे।
और मैसेज के लिए आप इसे इनेबल कर सकते हैं। और व्हाट्सएप वगैरह का नोटिफिकेशन आपको रिसीव अगर करना है इस पर तो आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं कोई सा भी ऑप्शन। सिर्फ आपको रिमाइंड करेगा कि हाँ आपका व्हाट्सअप आया है या इंस्टाग्राम आया है, तो एक तरह का रिमाइंडर है, ठीक है। और इसके बाद बैक कर लेंगे। अब हम ना एक बार कॉल करके देखते हैं। <laughs> मेरी वीडियो बन रही है, यहाँ पे कॉल ही नहीं लग रहा है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका कॉल नोटिफिकेशन भी आ रहा है, वाइब्रेट भी कर रहा है, और यहाँ पे जो आपके फ़ोन में आ रहा है ना कॉल, सेम नंबर है। तो मैं इसको कट कर दूंगी अभी।
Number you have dialed is currently busy.
और यहाँ सेट पे जाके आप और भी setting कर सकते हैं, जैसे do not disturb, raise to wake, ऐसे। तो जब भी आप अपने वॉच को ऐसे करके ऐसे उठाएंगे ना तो लाइट दिख जाएगी, मतलब स्क्रीन की लाइट ऑन हो जाएगी, ठीक है। और इसका टाइमिंग क्या होना चाहिए, ये टाइमिंग आप यहाँ पे सेट कर लेंगे 4 बजे से लेके, और इसका एंड टाइम मैं रात के 11 बजे का कर देती हूँ। सुबह 4 से रात के 11 बजे तक, मतलब ये लाइट ना ऑन हो जाएगी आपकी अपने आप ही, जैसे आप अपना हाथ उठाएंगे, ठीक है। बार बार आपको टैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रिमाइंडर वगैरह आ जाता है, अलार्म, do not disturb, ये setting कर सकते हैं। और यहाँ पे डिवाइस अपना रीसेट कर सकते हैं, कोई भी डेटा वगैरह जो का इसमें होता है, 1 मंथ का डेटा ये स्टोर करके रखता है, आपका हार्ट बीट और बीपी वगैरह का और स्टेप वगैरह जो भी है, तो 1 मंथ तक ये स्टोर करके रखता है। तो आप यहाँ से रीसेट कर सकते हैं डेटा, और डेटा ले भी सकते हैं। और यहाँ से डिवाइस रिमूव करना है तो रिमूव कर सकते हैं। अदर पे आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं। वाइब्रेशन ऑन करके रखेंगे तो आपको पता चल जाएगा वाइब्रेट होने पे कि किसी का कॉल आ रहा है। और ये बैकग्राउंड setting हो जाती है। और इसके बाद OTA upgrade हो जाता है, इसका वर्जन आप अपडेट कर सकते हैं। और मोशन में आप स्टार्ट करके स्टेप के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं, ये आपके स्टेप मॉनिटर करेगा। और माइन पे आपका अकाउंट दिख जाएगा। यूज़र प्रोफाइल पे जाके आप अपना फ़ोटो लगा सकते हैं। यहाँ पे जब लॉगिन होने के बाद ये setting कर सकते हैं, पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा। निक नेम सेट कर सकते हैं, मेल, एज, हाइट, वेट, ये सब आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद बैक कर लेंगे और यहाँ पे आपके स्टेप दिखाएगा, किलोमीटर कितना चले हैं this week ये दिखाएगा, और यहाँ पे स्टेप वगैरह ये सब आपका वीकली शो करेगा। ये आपका होम पेज है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।